हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं Heisenberg Uncertainty Principle। अभी तक आपने क्लासिकल मैकेनिक्स में ये पढ़ा कि किसी भी ऑब्जेक्ट का, मूविंग ऑब्जेक्ट का डेफिनेट जो है मोमेंटम होता है और डेफिनेट क्या होती है, पोजीशन होती है। यानी कि हम किसी भी थ्री डायमेंशन स्पेस के अंदर किसी भी ऑब्जेक्ट की मोमेंटम और उसका जो है पोजीशन जो है एग्जैक्टली जो है मेज़र कर सकते हैं। यानी कि अगर मैं बात करूं बच्चे, यहाँ पे मैंने कोई एग्जांपल लिया हुआ है, मान लो कि ये जो है हमारा थ्री डायमेंशन है और मान लो यहाँ पे जो है इस थ्री डायमेंशन में कोई जो है पार्टिकल मान लो इंसेक्ट जो है वो मूव कर रहा है, तो इंसेक्ट की किस एक पॉइंट पे पोजीशन मान लो ये थी और वो we velocity से मूव कर रहा है, तो उसके बाद जो है कुछ टाइम के बाद उसकी पोजीशन बच्चे यहाँ आ गई, तो हम एग्जैक्टली हम बता सकते हैं कि उसकी मोमेंट, उसकी पोजीशन क्या है और हम ये भी बता सकते हैं कि वो किस मोमेंटम से जो है वो मूव किया है। उसके बाद मान लो कुछ टाइम के बाद वो यहाँ पे आ गया, तो हम तब भी उसकी पोजीशन जो है एक्यूरेटली डिटरमाइन कर सकते हैं, उसका मोमेंटम भी बता सकते हैं। तो बच्चे ये जो, जो ट्रैजेक्टरी उसने फॉलो करी, मतलब यहाँ से मान लो यहाँ से शुरू हुआ था और ये यूँ जा रहा है, ठीक है ना, तो ये जो उसने जो ट्रैजेक्टरी फॉलो की बच्चे, ये क्या थी बच्चे, डेफिनेट थी, ठीक है ना। तो हम ये इसका जो है ट्रैजेक्टरी यानी कि इसका पाथ हम गवर्न कर सकते हैं बाय अप्लाइंग क्लासिकल मैकेनिक्स, ठीक है ना। लॉज ऑफ क्लासिकल मैकेनिक्स से हम उसके जो है बता सकते हैं कि इसका क्या मोमेंटम रहा है, इसका क्या वेलोसिटी, क्या पोजीशन है, इस टाइम पे जो है उसकी वेलोसिटी क्या होगी या इस टाइम पे उसका पोजीशन क्या होगा। पोजीशन आप एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट से हम बता सकते हैं। लेकिन बच्चे जब हम बात करते हैं माइक्रोस्कोपिक लेवल पे, तो आपको पता है अगर मुझे किसी इलेक्ट्रॉन या फोटोन का बिहेवियर जानना है तो उसके लिए बच्चे क्वांटम मैकेनिक्स के लॉज एप्लीकेबल होते हैं। तो क्वांटम मैकेनिक्स ये कहती है कि जो भी है, अगर फोटोन या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर हम ले रहे हैं तो कोई मटेरियल पार्टिकल जो है उसकी हम वेलोसिटी और उसको मोमेंटम एग्जैक्टली हम डिटरमाइन दोनों एक साथ नहीं कर सकते। हम नहीं बता सकते किसी भी एक पॉइंट पे उसकी क्या एग्जैक्टली मोमेंटम होगा और आप उसी साथ अब जानना चाहते हो उसकी पोजीशन क्या आएगी, तो हम चीज़ें नहीं बता सकते। क्योंकि आपको पता है बच्चे, जो इलेक्ट्रॉन, अगर मैं इलेक्ट्रॉन की बात करूँ तो उसके साथ जो है वेव पैकेट है। वेव पैकेट आपको मैंने बताया था that is group of velocities, ठीक है। मान लो ये वेव पैकेट जो है अगर बहुत स्मॉल है, अगर वेव पैकेट बहुत स्मॉल है, ठीक है, पहले तो मैंने आपको बताया था वेव पैकेट क्या है, it kind, ये जो है पहली बात है जो बिहेवियर है इलेक्ट्रॉन का या किसी भी material particle that is govern by wave packets. और वेव पैकेट जो है अगर ये बताते हैं कि क्या प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन की इस रीजन के अंदर पाए जाने की, ठीक है ना। और वेव पैकेट्स क्या है, ग्रुप ऑफ वेव्स हैं। अगर वेव पैकेट स्मॉल होगा, अगर वेव पैकेट जो है हमारी ग्रुप जो है जो हमारे पास जो है वेव्स हैं वो बहुत कम है, तो हम बता सकते हैं कि कुछ ना कुछ प्रोबेबिलिटी है पार्टिकल की इस रीजन के अंदर लाई करने की, ठीक है ना। एग्जैक्टली बता सकते हैं, पर हम ये कह सकते हैं प्रोबेबिलिटी है। जब हम प्रोबेबिलिटी वर्ड यूज़ करते हैं यानी कि हम कह सकते हैं कि इस रीजन के अंदर जो इलेक्ट्रॉन जो है वो लाई करेगा, हम काफ़ी हद तक ये बता सकते हैं। तो उस केस में बच्चे आपको पता है हर वेव जो है डिफरेंट अपनी वेलोसिटी से मूव कर रही है, जिसको हमने क्या कहा था फेज वेलोसिटी। तो यहाँ पे जो वेलोसिटी स्प्रेड होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है ना। वेलोसिटी स्प्रेड जो होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, लार्ज होगा, ठीक है। मान लो हमने रीजन पोजीशन तो हमने बता दी कि इस पोजीशन के अंदर जो है इलेक्ट्रॉन लाई कर सकता है, लेकिन वेलोसिटी जो है हर एक की वेव की क्या है, डिफरेंट है, ठीक है ना। वेलोसिटी स्प्रेड स्मॉल रीजन के अंदर बहुत ज़्यादा होगा, कोई भी सेम वेलोसिटी से मूव नहीं करेगा। तो उस केस में जब वेलोसिटी जो है हमारे पास अनसर्टेन होगी तो हम ये भी कह सकते हैं वेलोसिटी अनसर्टेन होगी तो ऑफकोर्स मोमेंटम क्या है, मास इनटू वेलोसिटी, तो मोमेंटम भी क्या हो जाएगा बच्चे, अनसर्टेन हो जाएगा। मतलब हम किसी पॉइंट पे ये तो बता सकते हैं कि उसकी एग्जैक्ट पोजीशन क्या है इलेक्ट्रॉन की, कि इस वेव इस स्मॉल रीजन के अंदर इलेक्ट्रॉन जो है पाया जा रहा है, अगर वेव पैकेट हमने स्मॉल लिया है, लेकिन हम ये नहीं बता सकते कि उसका मोमेंटम क्या है। तो हम एक साथ दोनों चीज़ें हम नहीं बता सकते। अगर आप वेव पैकेट बच्चे क्या ले लेते हो, लार्ज ज़्यादा ले लेते हो, लार्ज ले लेते हो, ठीक है, तो उस केस में हम जो है बहुत सारी वेव्स हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जो है उसके साथ में बहुत सारी वेव्स ट्रैवल कर रही हैं, तो बहुत सारी वेव्स ट्रैवल कर रही हैं तो हम मान के चल सकते हैं कि भाई ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जो है वे वेव्स जो है, मतलब हर जो वेव जो है कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है, ठीक है। तो उस केस में हम बच्चे मोमेंटम तो डिफाइन कर सकते हैं, पर हम जो है पोजीशन जो है इलेक्ट्रॉन की हम डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही कहती थी Heisenberg Uncertainty Principle भी यही कहता है। तो यहाँ से बच्चे ये भी याद रखना आप कि अगर मैंने वेव पैकेट स्मॉल लिया है और मान के चला जो है पार्टिकल है वो we velocity से मूव कर रहा है, और जो वेव ग्रुप ऑफ वेलोसिटी जो है ना वो किसके इक्वल है बच्चे, अगर वेलोसिटी के इक्वल है, पार्टिकल की वेलोसिटी के इक्वल है, तो हम ये कह सकते हैं कि पार्टिकल जो है हमारा लोकलाइज्ड है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास Heisenberg Uncertainty Principle ये निकल के आया कि हम किसी भी हद पर it is it state that it is impossible to measure precisely and simultaneously the position of particle along a particular direction and its momentum say px within with unlimited accuracy. तो आप ये नहीं कह सकते कि हम जो है किसी भी पार्टिकल की पोजीशन या उसका मोमेंटम हम दोनों चीज़ें जो है एक साथ हम जो है डिफाइन नहीं कर सकते, एक्यूरेटली डिटरमाइन या प्रिसाइसली हम डिटरमाइन नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो उसके लिए जो हमारे पास कंडीशन रहती है delta x that is uncertainty in position, ठीक है ना, पोजीशन ऑफ इलेक्ट्रॉन की अनसर्टिनिटी और momentum delta p that is nearly equal to h cut, ठीक है। तो यहाँ से बच्चे अगर हमारे पास पोजीशन हमने जो है एक्यूरेटली डिटरमाइन कर ली तो डेल्टा एक्स यही जो है अनसर्टिनिटी, जब अनसर्टिनिटी पोजीशन की ख़त्म होगी तो पोजीशन हमने एग्जैक्टली डिटरमाइन कर ली, बट डेल्टा पी जो है अनसर्टिनिटी मोमेंटम वो क्या हो जाएगा बच्चे, इन्फानाइट हो जाएगा, यानी कि हम मोमेंटम जो है साथ में डिफाइन नहीं कर सकते। ऐसी मोमेंटम अगर हमारे पास क्या हो जाएगा, अनसर्टिनिटी जो है हम नहीं बता पा रहे, मोमेंटम की अनसर्टिनिटी हमने कह दी वो ज़ीरो हो गई, that means हम मोमेंटम अच्छी तरह से मेज़र कर पा रहे हैं, पर अनसर्टिनिटी अगर हम देखें पोजीशन की अनसर्टिनिटी क्या हो जाएगी बच्चे, इन्फानाइट हो जाएगी, यानी कि आप ये नहीं कह सकते कि उसकी एग्जैक्ट पोजीशन क्या है, हम नहीं बता सकते, ठीक है। तो यहाँ से बच्चे हमारे पास एक चीज़ और निकल के आई है, जितने भी ये जो हमारे पास ये लो आया है, ये जो फॉर्मूला है मुझे हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी का, ये सारे के सारे जितने भी डायनेमिकल वेरिएबल्स हैं, जैसे कि आपका पोजीशन एंड मोमेंटम हो गया, एनर्जी टाइम, जिनका जो है प्रोडक्ट बच्चे किसके डायमेंशन के इक्वल हो, एच कट के डायमेंशन के इक्वल हो या फिर एक्शन के डायमेंशन के इक्वल हो या इस एच कट के डायमेंशन के इक्वल हो, तो उसके लिए बच्चे जो है ये चीज़ जो है वो एक्यूरेटली, मतलब ये प्रिंसिपल जो है वो एप्लीकेबल होगा। तो यहाँ से मैंने लिखाया हुआ टाइम एनर्जी अनसर्टेनिटी रिलेशन कि delta E into delta T is nearly equal to H cut. तो यानी कि delta is that is uncertainty in energy, और यहाँ पे क्या है delta T that is uncertainty in time, ठीक है। तो यानी कि अगर मैंने मान की बात करी कि बोहर मॉडल क्या कहता था, इलेक्ट्रॉन जो है मान लो लोअर स्टेट से बच्चे, इलेक्ट्रॉन जो है वो मान लो लोअर स्टेट से बच्चे हायर स्टेट में गया है, ठीक है। तो यहाँ पे एनर्जी ई वन होगी, यहाँ पे एनर्जी जो है ई टू होगी। बोहर क्या कहता है, अगर इलेक्ट्रॉन जो है लोअर स्टेट से कहाँ पे गया, हायर स्टेट में गया, और फिर अल्टीमेटली क्या होता है हायर से फिर से लोअर में आ जाए बच्चे, तो उस केस में जो है फोटोन एमिट करता है, और जो फोटोन एमिट करता है वो किसके इक्वल होता है बच्चे, जो इनका एनर्जी डिफरेंस है E one minus E two या E two minus E one, ठीक है ना। तो जो फोटोन एमिट करेगा वो किसके इक्वल होगा बच्चे, इनके एनर्जी डिफरेंस के इक्वल होगा। तो यहाँ से बच्चे ये पता लगा कि इलेक्ट्रॉन जो है वो जंप किया, लोअर से हायर में गया और फिर उसने फोटोन एमिट किया जो किसके इक्वल है, इन दोनों के एनर्जी डिफरेंस के इक्वल है, ठीक है। अगर मान लो कि इलेक्ट्रॉन जो है ना वो डेल्टा टी, उसने मान लो यहाँ पे एक्साइटेड स्टेट का जो टाइम था वो डेल्टा टी था, वो बहुत ज़्यादा ले लिया, ठीक है, बहुत ज़्यादा वो इलेक्ट्रॉन जो था लोअर से हायर में गया और बहुत टाइम तक जो है वो इसी स्टेट में रहा, तो उस केस में हमारे पास डेल्टा ई क्या into delta T is equal to क्या बच्चे मैंने बताया था आपको एच कट, ठीक है ना। तो यहाँ से बच्चे डेल्टा टी अगर हम निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, एच बाय में डेल्टा ई, ठीक है, या फिर डेल्टा ई अगर आप निकालोगे तो एच बाय में डेल्टा टी, ठीक है। तो यहाँ से बच्चे डेल्टा ई निकालेंगे तो एच कट बाय में डेल्टा टी आ जाएगा, और डेल्टा टी हमारा बहुत ज़्यादा इन्फानाइट है, तो हम पोजीशन जो डेल्टा ई है, ठीक है, डेल्टा टी अगर हमारा बहुत ज़्यादा है तो उस केस में बच्चे कुछ ना कुछ एरर जो आएगा वो टाइम में आएगा। अगर टाइम में एरर आएगा तो ऑफकोर्स जो है हमारी एनर्जी जो है, जो हमारे पास एनर्जी है उसको हम अच्छी तरह से डिफाइन नहीं कर पाएंगे, तो एनर्जी में भी क्या आ जाएगा, अल्टीमेटली एरर आ जाएगा। मेजरमेंट ऑफ एनर्जी में भी क्या आ जाएगा बच्चे, एरर आ जाएगा। So delta E into delta T जो है is equal to H cut. तो यहाँ पे ये जो है टाइम एनर्जी अनसर्टेनिटी रिलेशनशिप है। तो आप ये भी कह सकते हो, दूसरे वर्ड्स में आप ये भी बोल सकते हो कि अगर जो है पार्टिकल जो है बहुत कम टाइम लेता है, अगर पार्टिकल जो है बहुत कम टाइम लेता है एक्साइटेड स्टेट में, ठीक है, तो बहुत कम टाइम लेता है किसी पर्टिकुलर स्टेट में रहते हुए, तो एनर्जी जो है वो हम डेफिनेटली जो है डिफाइन नहीं कर सकते। जितना टाइम वो एक स्टेट के अंदर रहेगा उतना टाइम जो है, उतनी एनर्जी जो है हम उसकी एक्यूरेटली जो है डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये टाइम अनसर्टेनिटी रिलेशनशिप से हम ये भी कह सकते हैं बच्चे, जितना टाइम अगर कम टाइम लेगा, ठीक है, पार्टिकल एक स्टेट में है, मान लो इस स्टेट में है, लोअर स्टेट में है, ठीक है, जितनी देर वो लोअर स्टेट में होगा हम एनर्जी को वेल डिफाइन कर सकते हैं, भाई इसकी एनर्जी इतनी है। पर जैसे ही क्या होगा, अगर डेल्टा टी बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है, डेल्टा टी अगर जो है हमारे पास जो है लॉन्गर होगा तो एनर्जी डिफाइंड हो जाएगी, लेकिन अगर डेल्टा टी कम होगा तो उस केस में जो एनर्जी स्टेट है इज़ शॉर्ट, ठीक है, एनर्जी जो स्टेट है, क्योंकि डेल्टा टी अगर कम होगा तो ऑफकोर्स जो है हम उसकी एनर्जी स्टेट्स को अच्छी तरह से हम डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो that is your time uncertainty relation. अब है बच्चे हमारे पास प्रूफ ऑफ अनसर्टेनिटी रिलेशन। अब डी ब्रोगली क्या कहता है कि कोई भी पार्टिकल अगर मोशन में है तो वो जो है बच्चे, जो पार्टिकल अगर मोशन में है, इलेक्ट्रॉन अगर मोशन में है, तो उसको आप सिंपल इलेक्ट्रॉन नहीं करोगे, इलेक्ट्रॉन नहीं मतलब मानोगे, इसको आप मानोगे बच्चे वेव ऑफ पैकेट्स, ठीक है ना। इसके साथ जो है बहुत सारी वेव्स जो है वो ट्रैवल कर रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को हम कैसे देख सकते हैं बच्चे, वेव पैकेट्स की फॉर्म में देख सकते हैं। तो हमने मान के चला कि let us consider a group of waves having only component of equal amplitude and having slightly different angular frequency. अब हमने क्या किया बच्चे, ग्रुप ऑफ वेव्स हमने कंसीडर करी, ठीक है, इन सब का जो है हमारे पास एम्पलीट्यूड हमने सेम रख लिया, पर जैसे एक ग्रुप ऑफ वेव है, ठीक है, फिर दूसरी ग्रुप ऑफ वेव है, ठीक है, इन सब का जो एम्पलीट्यूड तो सबका सेम है, बट हमने क्या कर लिया, इनकी फ्रिक्वेंसी जो है बच्चे डिफरेंट ले ली। एक की फ्रिक्वेंसी अगर ओमेगा वन है तो दूसरी की फ्रिक्वेंसी हमने क्या ले ली बच्चे, ओमेगा टू। तो वेव डिस्प्लेसमेंट अगर हम निकालें दो कंपोनेंट्स का तो वो क्या होगा, psi one is equal to A cos omega one t minus K one x, और साई टू क्या होगा बच्चे, A cos omega two t minus K two x. तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट अगर हमें देखनी है तो क्या आ जाएगी हमारे पास, psi is equal to psi one plus psi two. तो ये वाली टर्म प्लस ये वाली टर्म, तो जब हम करेंगे A cos omega one t minus K one x plus में A cos omega two t minus K two x, तो यहाँ से बच्चे हमारे पास इन दोनों का जब हम सम करेंगे तो उस केस में हमारे पास हमें पता है ए कॉमन आ जाएगा, तो cos C plus cos D हम लगाएंगे तो cos C plus D by में two cos C minus D by में टू, तो ये हमने कैलकुलेट किया हुआ है। तो यहाँ से हमारे पास देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, तो यहाँ से हमारे पास जो है two A cos omega t minus K S cos delta omega t by में two minus delta K by में टू इंटू एक्स। बच्चे यहाँ पे delta omega omega one minus omega two है, डेल्टा के जो है K one minus K two है। तो यहाँ से बच्चे मैंने रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड को ड्रॉ भी किया हुआ है कि ये मान लो वन वेव है, एक कंपोनेंट है वेव का, ये सेकंड कंपोनेंट है वेव का। तो बच्चे अगर मुझे पोजीशन डिटरमाइन करनी है तो मैं पोजीशन ये भी कह सकती हूँ कि ये जो दो नोड्स है ना, यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि इलेक्ट्रॉन के मतलब होने की। तो इलेक्ट्रॉन के होने की पॉसिबिलिटीज़ कहाँ पे है बच्चे, इन नोड्स पे है। तो अगर मैं इन दोनों नोड्स का डिफरेंस निकाल लूँ तो मुझे पता लग जाएगा कि कितनी अनसर्टिनिटी है इलेक्ट्रॉन की पोजीशन के अंदर, ठीक है ना। तो मैं ये कह सकती हूँ कि इन दोनों नोड्स के बीच में ही इलेक्ट्रॉन की, जहाँ मैंने आपको बताया था जहाँ पे वेव फंक्शन हमारा मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होता है वहाँ पे जो है मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है इलेक्ट्रॉन के आने की। तो यहाँ पे ये जो दो नोड्स हैं बच्चे, एक ये नोड्स और एक ये नोड, अगर मैं ये दोनों नोड्स के बीच में जो है इनका डिफरेंस निकाल लूँ तो मुझे ये मिल जाएगा कि कितनी अनसर्टेनिटी है कि इलेक्ट्रॉन की इस रीजन के अंदर होने की। तो यहाँ से मैंने नोड कब बनेगा बच्चे, जब हमारा ये वाला फैक्टर जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा बच्चे, आपका ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। यहाँ पे मैंने एक चीज़ और आपको डिफाइन करनी थी, तो यहाँ पे पहले मैंने एक डिफाइन करनी थी चीज़ बच्चे कि जो ओमेगा वन बाय में के वन है ये क्या आपकी फेज वेलोसिटी फर्स्ट कंपोनेंट की और ओमेगा टू बाय में के टू सेकंड के लिए, ठीक है। तो नोड जो हमारे पास बनेगा वो क्या होगा, ये टर्म जो है हमारे पास क्या होगी बच्चे, ज़ीरो होनी चाहिए, और कॉस ज़ीरो कब होता है, जब वो ओड इंटीग्रल मल्टीपल हो किसका, पाई बाय में टू का। तो यहाँ से हमने जो है ये क्या आ गया, two n plus one pi by में टू। अब बच्चे हमने क्या लिया, दो सक्सेसिव हमने जो है नोड्स लिए, ठीक है। तो मान लो एक की पोजीशन मान लो हमारे पास क्या है, एक्स वन है, ठीक है। तो अब हमने क्या लिया, X one is the position of two of the one successive node, ठीक है ना। एक्स वन मान लो किसी भी टी टाइम पे एक्स वन जो है फर्स्ट नोड की पोजीशन है और एक्स टू क्या है, यहाँ पे आप बना भी सकते हैं एक्स वन फर्स्ट नोड की पोजीशन है और एक्स टू क्या है बच्चे, सेकंड नोड की पोजीशन है। तो जब एक्स वन आप फर्स्ट के लिए निकालोगे तो डेल्टा ओमेगा टी बाय में two minus delta K X one by में two, two n plus one pi by में टू, ठीक है। यहाँ से बच्चे डेल्टा ओमेगा टी बाय में two minus delta X by में टू एक्स टू, ठीक है। तो यहाँ से सेकंड नोड कब आएगा बच्चे, जब हमारे पास एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, मतलब सेकंड के लिए अगर हम निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा बच्चे, टू एन प्लस में थ्री पाई बाय में टू। क्योंकि बच्चे सक्सेसिव नोड है तो सक्सेसिव नोड में अगर आप देखें तो एक अगर मान लो एन पे है, ठीक है ना, एक नोड एन पे है तो सेकंड नोड कहाँ बच्चे जाएगा, एन प्लस वन पे जाएगा। तो यहाँ पे बच्चे टू इंटू हम क्या करेंगे, एन प्लस वन करेंगे तो टू एन प्लस में टू प्लस वन क्या आ जाएगा, टू एन प्लस में थ्री पाई बाय में टू, ठीक है। समझ में आ गया होगा। अगर देखना है तो सक्सेसिव नोड है, एक नोड अगर एन पे है तो दूसरा कहाँ होगा, एन प्लस में वन पे होगा। तो फॉर्मूला क्या है बच्चे, two n plus one into one pi by में टू है, तो ऑटोमेटिकली आपका क्या आ जाएगा टू एन प्लस में थ्री पाई बाय में टू। अब बच्चे इन दोनों का जो डिफरेंस है वो मुझे क्या दे देगा, अनसर्टिनिटी दे देगा किसमें, पोजीशन ऑफ पार्टिकल में। तो यहाँ से बच्चे हमारे पास क्या आ जाएगा कि ये जो है ये फैक्टर कैंसिल हो जाएंगे, जो डेल्टा के बाय में two X one minus X two is equal to two n plus में three minus of two n minus one minus into pi by में टू। तो यहाँ से बच्चे delta K into delta X into two is equal to pi, तो डेल्टा एक्स हमारे पास क्या आ जाएगा, पाई टू बाय में डेल्टा के। ये क्या है बच्चे, अनसर्टेनिटी है किसमें, पोजीशन में, ठीक है ना। कि हमने ये बता दिया कि दो नोड्स का जो डिफरेंस हमें ये बता सकता है कि यहाँ पे जो है इलेक्ट्रॉन जो है वो पाया जा सकता है, ठीक है ना। कितनी अनसर्टेनिटी है कि delta X is equal to two pi by में डेल्टा के। तो बच्चे यहाँ से हमारे पास के जो है that is two pi by में लैम्डा, मैंने आपको था रिलेशन याद रखना, और lambda is de Broglie wavelength और वो किसके इक्वल है, एच बाय में पी के इक्वल है। तो यहाँ से delta K is equal to two pi by में एच इंटू डेल्टा पी। तो डेल्टा एक्स हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा बच्चे, टू पाई से टू पाई कैंसिल, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने डेल्टा एक्स, इसकी डेल्टा के की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट करी, तो delta x into delta P जो है हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चे, एच के इक्वल आ जाएगा, नियरली इक्वल टू एच आ जाएगा। तो अगर आपको जो है तो delta P is that is the uncertainty in momentum, ठीक है। तो अगर हम बहुत सारी वेव्स लेंगे और सबका फ्रीक्वेंसी जो है डिफरेंट है, तो प्रोडक्ट जो फंड इन दोनों एरर्स का जो प्रोडक्ट होगा वो हमेशा याद रखना बच्चे कि अगर हम बहुत सारी वेव्स ली हैं और सबकी डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी है, तो जो प्रोडक्ट है किनका, पोजीशन का और मोमेंटम का, वो नियरली इक्वल टू बच्चे क्या आएगा आपका एच कट बाय में टू, ठीक है ना, जो कि हमारी क्या है Heisenberg Uncertainty Principle की रिलेशनशिप है।